हलो फ्रेंट्स उत्तर प्रदेश की नदिया लेकर हम एक बार फिर आप सभी के सामने हैं अजिर हैं उत्तर प्रदेश से संबंधित कई महत्पूर टॉपिक हम कर चुके हैं आज हम उत्तर प्रदेश की नदिया करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश की नदियों से तथा उत्तर प्रदेश की नदिया कौं सी नदिया रिए हम देख लेते हैं उत्तर्प्रदेश की नदिया हिमाली नदियों की बात करते हैं और दूसरी प्रकार की जो नदिया है यूपी में वो मैदानी नदिया है ये एक्जाम में पूछ लेता है कि उत्तर प्रदेश में नदियों का विभाजन कितने प्रकार से किया गया है तो मैदानी नदिया तो उत्तर प्रदेश में नदियों का विभाजन तीन प्रकार से किया गया है कौन कौन सा आपका हिमाली नदिया हो गई मैदानी नदिया हो गई और तीसरा पठारी नदिया पठारी नदिया तो इस प्रकार से तीन प्रकार से नदियों का यूपी की नदियों का विभाजन किया गया है तो आप हिमाली नदियों में आप यहाँ पर मैफ हमने बनाया है उत्तर पदेश का है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमालिय नदिय जो हिमाला याने समझाने के लिए आज़ा इग्याम पर हम आपको कर रहे हैं मैदानी नदियों के अगर हम आपके लिए बात करते हैं तो मैदानी नदियों में कौन से होगी गोंती नदिया, गोंती नदिया, गोंती नदिया, गोंती नदिया कहां से निकले, ये एक सर एक जाम में पूँचता रहता है, अभी हम आगे आपको डिस्कस करें, गोंती नदिया कहां से निकलती है, और एक जील से निकलती है, उस जील का क्या नाम है, तो फिलहार, गोंती नदी वर्णा नदी वरुणा सही कर्मनासा यह एक शरिक जाम में पूर्ण लेता है कि इन में से दे देगा गोंती नदी कौन से नदिया है ले नदीया मैदानी नदिया है पठारी नदिया है आप देखते रह जाएंगे और आपका कुष्चन गलत हो जाएगा तो गोमती नदी कौन सी है मैदानी नदीया है वर्णा सरी कर्मनासा आदी जो है को मैदानी नदीया है जो हम यहां पर इन दोनों में लिख देंगे इसके अलावा जो भी रिमेंडिंग बचेगी वो मान लेजे कि हिमाली नदीया है तो यहां पर सरी कर्मनासा वर्णा आदी जो वो मैदानी नदिया है आगे हम बात करते हैं कौन सी पहाडी नदिया या पठारी नदिया इनको पठारी को पहाडी भी कह सकते हैं पहाडी नदिया उस सितात पर वो नदिया है जो कि उत्तर पदेश में चोटे या मजले पहाड पाये जाते हैं जैसे कि मुंदेलखंड का बेतवाग सबसुक्त पूंशत्त की सब्सक्रान बेतवाग सबस्मक्राइब कि ये पठारी या पहाड़ी प्रकार की नदिया है रिहंद नदिया ये चीज़ आपको याद रखना है एक्जान्द के दर्ट से बहुत ही इंपोर्टेंट है यहां से कभीली किस्चन पूँच सकता है तो अब हम देखें मैप पर देखें मैप आप याद रखिएगा क्योंक यहां पर चीज़ें कौन अब यहां पर जिसे यमुना नदी आप देख रहे हैं यमुना नदी कहां से निकलती यमुनोत्री से निकलती है उत्तरा खड़ने एक भाग है जो यमुना यमुनोत्री स्थाने वहां से यमुना नदी निकलती है और यह बहते हुए भारत के गानों एक प gluten से होकर भाति ओनानदी को पर एक पर देखनी की सभ大家都 नदी कौन है इस होजीए पीचे में 2017 का एक प्रेशन आप वीकी आप heavenly के सामने हमें हम यहां पर रखुर है कि उत्तर और प्रदेश की सबसे प्रदूसित नदी करुंन मैं पूझा जाता है कि उत्तर प्रदेश की सबसे प्रूसित नदी कौन है और सबसे यहां पर confusion यह ह despair कई किताबों में यमणा दिया है तथा कई किताबों में सई नदी दिये हैं तो आप क्या करेंगे आखिर वहां पे आपको क्या मानना है तो देखिए जो हमारा अभी तक जो fact है यमना नदी ही सबसे प्रदोसित नदी मानी जाती है तो आपको गलत नहीं करना है यमना नदी जो है सबसे प्रदोसित नदी है यूपी की सबसे प्रदोसित नदी यमना नदी सबसे ज़्यादा प्रदोसित है ये आपको यूपी टिवल सी आप जो फॉलो कर रहा है अपना इस्टेंडर्ड वो पीसियस के आरो पीसियस तथा रो यारो का कर रहा है क्योंकि पीसियस का इस्टेंडर्ड और उड़ गया है सबसे ज्यादा प्रदोसित नदी कौन सी है यमना नदी है अब यहां पर आगे हम बात यमना नदी करने और यम नूत्री से है ये जी आपको ध्यान लखना है नौत क Chicken प्रेशना और इंव्याम में बनता कि कौन सी नदी श्ट्रेत और हमार्याना के बीच में बाइश हुआ बनाती है विश्रीवर मेक्स बार्डर इन यूपी एंड हरियाना तो यहां आपको देखना है कि यम्ना नदी ही जो है हर्याना तथा यूपी के मद्ध बॉर्डर क्रियेट करती है यम्ना नदी यूपी तथा हर्याना के मद्ध तथा हर्याना के मद्ध हर्याना के मद्ध सीमा बनाती है कि मद्ध सीमा बनाती है सीमा बनाती है अब एक प्रशना और बनता है कि यम्ना नदी किस नदी में मिलकर बिलीन हो जाती है तो यम्ना नदी जो मिलती है किस नदी में मिलती है यह आपको बताना जरूरी है अब हम आपको बता दे कि यमना नदी से संबंधित अगर हम बात करते हैं तो यमना नदी आपकी जो है इलाहबाद में समाहित हो जाती है गंगा नदी में ये तो आपको हमने बता दिया है इसके लावा हम यमना नदी से संबंधित अगर बात करें तो यमना नदी से यमुना की सफाई के लिए समझोता किया गया है सफाई के लिए समझोता किया है के लिए समझोता किया है यह अक्सर एक्जाम में पूंचता रहता है है कि आपको यह याद रखना जरूरी है कि यहां से कोई भी प्रेश्ण बन सकता है कि यह उना नदी से जो समझा होता किया है कौन से किस देश से किया गया है तो आपको ध्यान रखना है कि यह उना नदी के लिए जो समझा होता किया गया है वो किस से किया गया है तो यह चीज बढ़ते हैं तो यमुना नदी चीजें आपको गंगा नदी के अब हम बात करते हैं तो गंगा नदी कहां से निकलती है इसको नोट डाउन कर लीजेगा एक जगा जिससे आप यमुना नदी पढ़ें तो आपका पूरा कंफ्यूजन वहाँ पे दूर हो जाए अब यमुना नदी पे कई जिलों पे यमुना रिवर फ्रंट बनाये जा रहे हैं जिससे कि क्या होगा कि और यमुना जो सागर बनाये जा रहे हैं जिससे कि कई जो सहरों को पानी के पीने के पानी के विस्था किया जा सके आगरा जैसे सहरों में तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है यहां पर तो हम चीज़ों को आगे यहां पर बढ़ाते हैं और आपके लिए बताते हैं कि गंगा नदी के हम बात करते हैं गंगा नदी से कहीं फैक्ट बनते हैं एक्जाम में और एक्जाम में इसकी लंबाई पचीस सो कहीं में लंबाई जो बात करेंगे उसकी आप यूपी में लंबाई एकुल मिलाकि 900 किलो मीटर है अब यूपी में गंगा किस जिले से प्रिवेस करती है तो यूपी में यूपी में गंगा बिजना और जिले से प्रिवेस करती है आपको याद रखना ये अक्सर एक्जाम में पूँच लेता है कि यूपी में गंगा किस जिले से प्रिवेस करती है तो बिजना और जिले से प्रिवेस करती है अब ये भी एक्जाम में अक्सर पूँच लेता है कि अंतिम छोर गंगा क क्या है तो यूपी में अगर गंगा का अंतिम छोर की बात करें तो बलिया यानि कि गंगा बलिया से होते हुए बिहार को चली जाती है तो गंगा का अंतिम छोर या अंतिम जिला की बात करने तो अंतिम जिला बलिया है बलिया से होते हुए गंगा बिहार में प्रिवेस कर जा यूपी के अठाई जिलों से होकर बैती है जिलों से होकर बैती है एक और प्रसने यहां से बन जाता है कि गंगा को केन सरकार ने कब राश्टी नदी का दर्जा दिया है तो गंगा को केन सरकार ने नौ में राश्टी नदी का दर्जा दिया है तो गंगा को गंगा को 2008 नौ में राश्टी नदी का दर्जा दिया गया राश्टी नदी का दर्जा दिया गया दर्जा दिया गया याद रखियेगा यहां से एक जाम में प्रिश्ण बनते रहते हैं कि गंगा को पुराश्टियन दी का दर्जा कब दिया गया तो 2008-09 में दिया गया अब गंगा का सबसे बड़ा तट किस जिले में है तो गंगा का सबसे बड़ा जो तट है गंगा का सबसे बड़ा तट का सबसे बड़ा तट सबसे बड़ा तट आपका कहां पे है बदायू में है बदायू जिले में सबसे बड़ा गंगा का तट बनाया गया है यहां पे 133 किलो मीटर गंगा भैती है यहां पे एक्जाम में अक्सरप्रेशन देखने को मिल जाता है कि सबसे बड़ा तट कहां बनाया किस जिले में बनता है अब हम आगर आगे बात कर लेते हैं गंगा नदी से संबंदी तो गंगा में सरवाधिक VOD कहां मिलता है तो यहां पर बात कर लेते हैं गंगा में सरवाधिक VOD की बात करते हैं सरवाधिक VOD सरवाधिक VOD तो यह कानपूर से इलाहाबाद के बीच मिलता है ये भी एक्सर एक्जाम में पूचता है कि कानपूर से इलाहाबाद ये एक्जाम में एक्सर पूचा जाता है कि आखिर ये क्या इसका क्या फैक्ट है तो यहाँ पे आपको चीजों को ध्यान देना पड़ेगा कि इसका क्या फैक्ट है इसमें क्या फैट है आपका गंगा का सरवाधिक ब्योडी कानपूर से इलाहवाद मिलता है अब गंगा सरवाधिक प्रदूसित कहां है ये भी प्रशन पूंचता है तो गंगा जो सरवाधिक प्रदूसित हैं गंगा सरवाधिक प्रदूसित की बात कर लेते हैं कि आप सरवादिक प्रदूसित सरवादिक प्रदूसर की बात कर लें तो कज नैकर से वारांसी तक यह सरवादिक प्रदोसित है यह अक्सर एक्जाम में पूशता रहता है प्रश्ण आपको यह चीजें गंगा जी गंगा नदी से आपको याद रखना है क्योंकि यहां पर जो चीजें एक्जाम में पूशता रहता है कि गंगा नदी से संबंदित कौन कौन से फैक्ट हैं तो यह आपको ची पधाले हैं तो किस नदी का नाम बदले हैं क्रयाग राज इलाभाद का नाम कर दिया गया है मुगल सराय आपको पता है दिन द्यालू पाध्याय हो गए है आपका फैजाबाद आपका हो गया आयोध्या इसी प्रकार से नाम बदलू बाबा ने एक नदी का नाम बदल दिया है किस नदी का नाम बदल दिया है, पढ़ लीजे, लिख लीजे, याद कर लीजे, समझ लीजे, एकजाम में कभी भी प्रिश्ण पूछा जा सकता है, तो घागरा नदी का नाम इन्होंने बदल दिया है, घागरा चोली वाला नहीं है, ये घागरा नदी की बात कर रहे हैं, तो बदल कर सर्यू नदी कर दिया है एक्जाम में कभी भी पूछ सकता है बदल कर सर्यू कर दिया गया है कभी भी पूछ सकता है UPPCS का एक्जाम होने वाला है UPPET का एक्जाम होने वाला है लेकपाल की भरती आने वाली है वीडियो की भरती आने वाली है इस्टोनों की भरती आने वाली है SST के परिछाय होने वाली इंसम में पूछा जा सकता है तो यह चीज आप भूलिए कर नहीं कि गंगा का जो है घागरा नदी का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है अब हम आपको बताएं कि जो एक नदी के पारे में हम बात कर रोले तो वाराणसी में जो है एक नदी पे चैनलाइजेशन का विकास किया जा रहा है यह एक्जाम में पृस्पा क्वारांड़सी में हो So double नंसी में रिवर फ्रंट रिवर फ्रंट हुआ चैनलाइजेशन का विकास किया जा रहा है का विकास किया जा रहा है कौन सी नदी है वो तो वारांसी में एक नदी पर चैनलाइजेशन का विकास किया जा रहा है यह वरुना नदी पर वरुना नदी पर एक और फैक्ट यहां से हम आपको जब चैनलाइजेशन की बात कर दें तो हम एक और उसकी बात कर लेते हैं कि आपकी गोमती नदी कहां है बाती है लखनाव में बाती है तो गोमती नदी पर रिवर फ्रेंट बनाया जा रहा है रिवर फ्रेंट बनाया जा रहा है किस नदी की तरज पर बनाया जा रहा है किस नदी की तरज पर तो लंदन की जो टेम्स नदी है लंदन की टेम्स नदी लंदन की टेम्स नदी जो है उसके उसी के बेस पर यानि कि उसी पैटन पर गोमती नदी पर क्या है evaluation का विकास किया जा रहा है तो यह चीज आपको देख लेना है अब हम आगे बात कर लेते हैं कि कुछ और फैक्ट आपके यहां से बन रहे हैं नदी से सम्मधित तो आपको ये जानना जरूरी है तो हम बात कर लेते हैं कि जो रिहंद नदी है यूपी के किस जिले से प्रवेस करती है तो रिहंद नदी की बात करेंगे रिहंद नदी रिहंद नदी सोन भद्र जिले में प्रवेस करती है सोन भद्र जिले में प्रिवेस करती है रिहंद नदी पर ही एक बांध बनाया गया है कौन सा बांध है रिहंद बांध है इसी पर एक सागर बनाया गया है यानि कि सागर की बात करें तो बल्लब बल्लब पंतवाई सागर बनाया गया है जो ये बांध है जो रिहंद बांध है वो सबसे उंचा यूपी का बांध है यूपी PCS का प्रिशन है भारत यूपी का सबसे उंचा बांध कौन सा है तो यूपी का सबसे उंचा बांध रिहंद बांध है रिहंद नदी पे बनाया गया है और सोन भद्रजिले में है तो ये चीज आपको ध्यान देना है कि यहां से प्रिशन आपको अक्सल देखने को मिल जाता है इसको आप नोट कर लीजे समझ लीजे रख लीजे तो ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हो जाएगा अब ये का प्रस नहीं यूपी पीसियस का और है राम गंगा नदी के तट पे कौन कौन से जिले अवस्थित हैं कि तट पर अवस्थित सहर कौन कौन से हैं ये चीज आपको जानना जरूरी है यहां से प्रिशन इक्षा ने पूंच लेता है कि किस नदी के किनारे कौन सा तट बसा हुआ है तो ये चीज आप अगर आप यहां से नहीं देखेंगे तो आप भूल जाएंगे कि कौन सा तट कहां पे बसा है और यह एक्जाम में अक्सर प्रेश्न पूछ लेता है तो इसका सही एंसर होगा मुरादाबाद तथा बरेली मुरादाबाद तथा बरेली जो है किस नदी पे बसा हुआ है यह आपको यहां पे ध्यान देना है कि मुरादाबा तथा बरेली आपका रामगंगा नदी के तटपे अवस्थित है इन चीजों को आपको देखना जरूरी है क्योंकि यहां से आपको प्रस्म कभी भी बन सकता है तो यह चीज आपको ध्यान देना है अब बेतवा नदी की बात करते हैं हैं रामगंगा हो गई बेतवा नदी की अगर हम बात करें तो बेटवा नदी का प्रवेश कि बेतवा देखी वह हमारी बनी है कहां मधव पृदेश में से बेतवा मधव पृदेश से आती है बेत में बेत्वा नदी UP में हैं ललित पूर ये कौन सा जिला है मरर ललित पूर सबसे निचला जिला है यह सब्सक्रों सबसागा है गया यह जो नीचे जिले निकले labud लोह गया तो यहां पर देखना है कि यह जो है बेतवान अधी यूपी में ललित पूर जिले से प्रिवेश करती है ललित पूर जिले से प्रिवेश करती है प्रिवेश करती है और हमीर पूर जिले में हमेरपुर में यमुना में मिल जाती है यह ग्याम के लिए इंपोर्टेंट फैक्ट है आपको याद रखना है इसको समझना है आपको जानना है क्योंकि यहां से प्रेश्र पूंज लेता है कि वेतवा नदी MP से ललित पुरु जीले में प्रवेस करती है यूपी में और यह आपके लिए यहां पर क्या प्रिश्ण बन सकता है कि यह नदी में किस जीले में मिलती है तो यह चीज आपको यहां पर ध्यान रखना है क्योंकि यहां से प्रिश्ण कभी भी बन सकता है तो अब हम बात करते हैं स्वारी अब हम बात कर लेते हैं घोंटी नदी के बारे में हम कुछ आपको कहां से निकलती है कहां पर मिल जाती है चीज आपको जारना जरूरी है क्योंकि अब हम इसको भी रफ कर देते हैं क्योंकि हिमाली नदियों का विवाजन हमने कर लिया है अब हम पढ़ते हैं कि जो नदियां हैं प्रवेस्त कहां कर से करती हैं अब हम गोमती नदी के बात करने जा रहे हैं गोमती नदी के बात इसलिए जरूर ही है कि गोमती नदी भारत की राजधानी जो लखनव है वो गोमती नदी के किनारे इसलिए प्रिश्ण कभी भी उठा सकता है तो गोमती नदी के बारे में हम बात कर लेते हैं गोंती नदी की अगर हम बात करते हैं तो गोंती नदी के बारे में आपको एक फ्रेक्ट जान लेना है कि ये कहां से निकलती है तो ये चीज आपको देखना है गोंती नदी पीली भीजिले के फुलहर जील फुलहर जील से निकलती है प्रदेश की राजधानी सहर इसी पे अवस्थित है गोंती नदी पे लखनाव जो है गोंती नदी पे अवस्थित है लखनाव इसी नदी पे अवस्थित है इसी नदी पर अवस्थित है आउस्थित है लखनाओ इसी नदी पे आवस्थित है तो यह आपको यहाँ कर मेण है आ गनगा नदी में मिल जाती है आगे चलके देख लिए गूंती नदी यहां पर कहां गंगा से मिल गई है यहां पर पिली वीट है पिली वीट से बैती हुई यह आपकी किधर बैती है इधर आपके आपका सकते हैं कि दच्छड पूर में बैती हुई आके गाजीपूर में जो है कैथी के पास गंगा नदी से मिल जाती है तो गाजीपूर के कैथी इस्थान पर गंगा से मिल जाती है ये एक्जाम में प्रेस्ट पूंसता रहता है तो जरूर पढ़ लिजे गंगा से मिल जाती है अब ये चीजें यहां से हो गई दिंदन आप हम एक चीज आपको बता दें कि उत्तर्भारत में नदियों का पैटन बहने का क्या है तो उत्तर भारत में सच के उत्तर प्रदेश की माग Är कि प्रदेश का यह लौड घडिके इन ड़लान की और बहती है यानि कि उत्तर पस्चिम में उचाई होने के कारण जो पूर और दच्चिन के इधर ड़लाना है तो सारी नदिया इसी पैटन में आपको बहती देख जाएंगी यानि कि उत्तर पस्चिम से लेके दच्चिन पूर की और ये नदिया सारी बहती है इतना पानी ना भरा जाए तो उपर नहीं उठेगा यह चीज आपको ध्यान देना है अब आप पूछेंगे किसार यहां पर यहां तो आपने काया दिया तो फिर यह नदियां इधर की और क्यों आ रहे हैं तो आपको हमने पहले बताया था कि जो पठार है पठार या दच्छ कुछ नदियां इधर की और बत इसलिए देखिन नदियों का सुरूप यहां से लेकर जादा तर नदिया क्या हो गई है मुड़ गई है तो यह आपको ध्यान देना है अब सोन नदी सोन नदी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी सोन भद्द जिले में आपको एक सोन नदी यूपी में सोन भद्र से निकलती है सोन भद्र से प्रवेश करती है प्रवेश करती है और यहीं से निकास यानि कि जो और निकास भी आपको ध्यान देना है कि जो सोन नदी है वो यूपी के सोन भद्र जिले से प्रवेश करती है और यहीं से इसका क्या हो जाता है निकास हो जाता है यानि कि यह आपका देखिए आप मद्ध प्रवेश से प्रवेश करती है और यह आगे सोन भद्र में प्रवेश की और यह बागे चलके आपकी बिहार की बॉर्डर से लगती हुई बिहार में चली जाती है तो ये चीज आपको ध्यान रखना है तो इसमें फ्रेशन पूछ सकता है कि आप हम बता दें कि आप एक और हम बात कर लेते हैं टोंस नदी की टोंस नदी का कुछ जो द्रस है यह यहां से है यहां से आती है फिर यहां गंगा में मिल जाती है स्वरी यहां पे नहीं यह गंगायम्ना का संगां यह इलाभाद है तो टोंस नदी को ही तमसा नदी कहते हैं तमसा नदी इलाहाबाद यानि कि प्रयाग राज इलाहाबाद में यूपी में प्रवेश करती है प्रवेश करती है और गंगा जी में गंगा में विलीन हो जाती है इलाहाबाद ही जीले में विलीन हो जाती है एक्जाम में प्रशन बन जकता है कहीं भी क्या हो जाती है विलीन हो जाती है तो ये चीज आपको ध्यान देना है कि कौन कौन से ये आपकी चीजे हैं तो ये यहाँ पर आपको ध्यान देना जरूरी है क्योंकि परिच्छा में जो सवाल है यहां से कभी भी पूँचा जा सकता है अब हम बात कर लेते हैं यमना नदी के किनारे कौन कौन से सहर बसे हैं क्योंकि यहां से परिच्छा में पूँचा जाता है कि यमना नदी के किनारे कौन से हम प्रमुक्ष हरों की बात करते हैं जहां से प्रिष्ण बनते हैं जहां से प्रिष्ण नहीं बनते हैं वो हम नहीं करेंगे क्योंकि उसको करने का कोई मतलब नहीं है आप ज़्यादा लोड लेने का क्या मतलब है आप उतना पढ़िए लेकिन जितना पढ़िये फोस पढ़िये और परिच्छा में उतना पूछेएगा आप फालतों को चीज़ पढ़के अपने दुमाग पे लोड देंगे इसलिए आपको यहां पे ध्धान नहीं देना है फालतों को चीज़ों पे तो यमना नदी किन-किन जिलों से होकर बैती ह यमना नदी के किनारे बसे प्रमुक्ष सहर यमना नदी के किनारे बसे प्रमुक्ष सहर अब यमना नदी के किनारे कौन-कौन से प्रमुक्ष सहर है किनारे बसे प्रमुक्ष सहर अब यह चीज़ आपको देखना है कि यमना नदी के किनारे कौन-कौन से सहर बसे हैं यहां स प्रिस्ट ने अग्षार एग्याम में पूंचता है तो आपको देखना है यहां पर आपको देखना क्योंकि जरूरी होता है क्योंकि आपको यह चीज जानना जरूरी हो तो यहां पर जान पूर यमना नदी के हम बात कर रहे हैं यमना नदी के किनारे कौन कौन से सहर बसे हैं तो यह चीज आपको यहां पर जानना जरूरी है क्योंकि यहां से प्रिस्ट पूच लेता है जान पूर आगरा इटावा प्रियाग राज यानि की इलाहबाद प्रियाग राज प्रियाग राज के बाद कौसाम भी जौनपूर, आगरा, इटावा, प्रियाग राज प्रियाग राज के हमने बात कर लिए है उसके रावा मतुरा ब्रंदावन यह प्रमुक जिले हैं जहां से आपका प्रिश्न पूँश सकता है कि यमना जिले जो यमना नदी है वो किन-किन जिलो में बसी है गोमती नदी के हमने बात कर लिए कि इसके किनारे जो प्रमुक सहार है कौन सा लखनाव हूँ है लेकिन इसके जो किनारे है वो आपका जौनपूर जौनपूर भी है और सुल्तानपूर भी है तो गोमती नदी में आप नोट कर लिए क्योंकि यहां से अक्सर पूछ लेता है कि जौनपूर किस नदी के किनारे बसा है या सुल्तानपूर किस नदी के किनारे बसा है तो यह आपका सही एंसर क्या होगा हैं फो हैं गूंती नदी होगा अब हम बात कर लिए आयोध्या किस नदी के जिन एकपनारे अवस्थित किसे कि डेख लेज़े क्योंकि यहां से पूंचता है वह आपको पूछा जाता है तो आपको ध्यान देना है राम गंगा राम गंगा वा काली नदी राम गंगा की बात कर रहे हैं वा काली नदी की हम बात कर रहे हैं ये कन्नोज में गंगा से मिल जाती है ये देख लीजेगा क्योंकि एक्जाम में आसे एक बार प्रेस्ट बन चुका है कन्योज में गंगा से मिल जाती है तो ये चीज आपको ध्यान लखना है क्योंकि यहां से प्रेशने जो है अक्सर पूंसता रहता है एक और नदी है बूढ़ी गंगा बूढ़ी गंगा बदायू में गंगा से मिल जाती है यह चीज आपको यहां पर देखना जरूरी है क्योंकि आपको हमने आपको यहां से प्रेशन कभी पूंख सकता है यमना नदी का प्रिवेश यूपी में किस जिले से होता है तो यमना नदी का प्रिवेश जो उदर देख सकते हैं सहारन पूरु जिले से होता है तो यमुना का प्रिवेस यमुना का प्रिवेस यूपी में ये यमुना में करना था लेकिन वह आप दिमाग पर उतर गया था तो यहां हमने करा दी यमुना का प्रिवेस सहारनपूर जिले से होता है याद कर लिजेगा एक्जाम से पूँश सकता है, सहारनपुर यमना का प्रिवेश सहारनपुर जिले से होता है जिले से होता है एक्जाम में ये प्रिश्न कई बार बन चुका है इसलिए आपको देखना जरूरी है अब हम बात कर लेते हैं गंगा के दाई, बाई और से मिलने वाली नदिया यहां से प्रिशन अक्सर बनता है, इसको हम करा लेते हैं, गंगा नदी में बाई और से मिलने वाली नदियां, यह जाम में अक्सर प्रिशन पूछ लेता है कि बाई और से कौन कौन सी नदियां मिलती है, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि बाई और, यह गंगा नदी है, इधर बाई और से कौन कौन सी नदियां मिल रही है, यह भी आगे चलके यहां पर मिल जाएगी, तो आपको गोमती नदी तो एक पुर्मुक रूप से जो बाई और से मिलती है, जबकि यमुना नदी जो है दाई और से मिलती है, यहां पर पुर्मुक रूप मैप में देख सकते हैं, तो यहां से आप देखके आप यह बता सकते हैं कि कौन कौन सी नदी जो है यहां पर मिलती है, तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है तो पहला राम गंगा राम गंगा, यूपी गंडक नदी में मिलती है अब इसकी जो है आप ट्रिक क्या हो सकती है राग गाग, तो राग घाग करके आप इसे याद कर सकते हैं, राग घाग, यहाँ से एक्जाम में पूँच सकता है, क्योंकि यहाँ से अक्सर एक्जाम में पूँचता है, तो आपको यहाँ से ध्यान देना है, अब वियमना नदी से कौन-कौन सी नदिया, सौरी गंगा बात करते हैं तो प्रमुक्रोप से आपकी यमना नदी मिलती है तो यह कुछ important fact हो गए है नदी से सम्मंदित एक और नदी जोड़ो परियोजना यूपी में शुरू की गई थी यूपी में क्या पूरे भारत में शुरू के गई थी तो जो नदी जोड़ो परियोजना है नदी जोड़ो परियोजना नदी जोड़ो परियोजना के ताथ एक नदी को जोड़ना था नदी जोड़ो परियोजना इसके ताथ केन तथा केन बेतवा का लिंक करना था केन बेतवा का लिंक केन बेतवा का लिंक किसमें करना था नदी जोड़ों पर योजना से यहां पे आपको ध्यान रखना है कि यहां से प्रश्ण पूंच सकता है तो केन और बेतवा को आपस में जोड़ना था तो यहां पे आपको चीजें को देखना है कि क्या हो सकता है 25 अगस्त 2005 को यह फ वो नहर थी वो जहासी के पास इसको मिलाना था कैन नदी को बेतवा में जहासी के पास 231 किलो मीटर की लंबी नहर निकाल कर जहासी से जहासी में मिलाना था यहां से पूर्ण पूर्ण सकता है यहां पे आपको देख लीजेगा मिलाना था इसका परपज यही था तो यह चीज है इससे है UPMP के जो सहायक वो नदिया हो जाती है यह चीज आपको ध्यान देने लाइक है यहां पे अब हम बात कर लेते हैं नदियों के हमने बाते हैं हाँ से कुछ मातपून नदिया कर ली है चंबल नदि की बात करते हैं तो यह आगरा से UP में प्रिवेस करती है और रह्या के पास कहां चंबल नदि चंबल नदि आगरा में हमने उपर चंबल नदि कराई है देख लीजी आगरा से प्रिवेस करती है आगरा से यूपी में प्रिवेस करती है याद रखिए का चंबल से संबंदित यूपी में प्रिवेस करती है क्योंकि अक्सर एकजाम में पूछ लेता है और चंबल का बीहड़ भी परिच्छा में पूछ लेता है तो यह छेतर कौन स पड़ेगा अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा और या में या है और या है किस से मिल जाती है यह मुना से मिल जाती है यमना से मिल जाती है तो उत्तर प्रदेश में अब हम उत्तर प्रदेश के ये सामान नदिया हों गई जहां से आपका जो प्रेशन पूँचता है एक और प्रेशन पूँचता है कि जो हिंडन नदी के किनारे कौन कौन से है तो हिंडन नदी के किनारे कौन कौन से सहर है एक्जाम में पूछ लेता है हिंडन नदी के किनारे बसे सहर तो हिंडन नदी में आप किनारे कौन कौन से सहर बसे हैं यह पलच्छाओं में अक्सार पूछा गया है हम आपको यहां पर बताना जरूरी होता है कि हिंडन नदी के जिनारे सहर तो इसमें दो प्रूप रहा है यूपी के कौन है घाजी अबाद है ये घाजी आ वाद और दूसरा जो सहर है वो गौतम बुद्ध नगर है गौतम बुद्ध नगर ग्रेटर नोड़ा जिसे जी बी टी भी आप कहते हैं तो यह एक सर एक्जाम में पूछ लेता है आप इसको करना जरूरी है इसको नोट करना जरूरी है आयोध्यामने गोरकपुर जो योगी यानि की जो ढोंगी बाबा का सहर है वो गोरकपुर है गोरकपुर किस नदी के किनारे है ढोंगी बाबा का सहर इसलिए पूछा जा सकता है गोरकपुर जो है किस नदी किनारे तो राप्ती नदी की किनारे गोरकपुर बसा है यह चीज आपको याद रखना है क्योंकि यहां से ज चित्रकूट भी यहां से पूँछ लेता है चित्रकूट किस नदी के किनारे है तो चित्रकूट मंदाकनी जिसे की पयस्विनी नाम से भी जाना जाता है पैस्विनी नदी के किनारे है तो यहां पे चीजों को आपको देखना हमीर्पूर जो है हमीर्पूर पूंच लेता है एकिजाम में आपको याद रखना है हमीरपूर बेतवा नदी के किनारे है बेतवा यहां से बच जाता है जो कि सोनमद्र हमने बता दिया है अब प्रताबगड जो है वो सही नदी के किनारे है तो यह आपका जो महत्पूर्ण है प्रताबगड वो सही नदी के किनारे है प्रताबगर सही नदी के किनारे हैं सही नदी के किनारे हैं अब एक चीज हमें यहां से आपको बता देते हैं कि यह नदियों से संबंदित जो हमारे प्रेश्ण हो गए यह हो चुके हैं अगली वीडियो में हम बांध से संबंदित करेंगे क्या करनी है आपको क्या कर नहीं करनी है यहीज आपको ध्यान देना है कि जल इस तर वो गोड़ा है यह जो मापन की विधी बनाई गई है उसको यह प्रकार से जो भूमिगत जल को मापा जाता है तो हाइडरोग्राफी के ताहद भूम के जल को मापा जाता है इसके लिए उत्तर प्रदेश में कई सिंटर इस्थाफित किये गए हैं तो उत्तर प्रदेश में सिंटरों में काफी जाता है इसमें जो देश में साल भर में करीब छे बार इसको मापा जाता है कब कब मापा जाता है जनवरी में मापा जाता है उसके बाद अप्रैल में फिर जून में फिर अगस्त में जुलाई अगस्त में उसके बाद अक्टूबर में और फिर दिसंबर में तो इस प्रकार से इन छे महीनों में साल के छे महीनों में जो है क्या माप आ जाता है भूनगे जलिश्तर को माप आ जाता है तो यह रही आपके लिए इंपोर्टेंट वीडियो नदियों से सम्मनित अगली वीडियो में हमें फिर बान से सम्मनित नहार से सम्मनित लेकर फैक्ट हाजिरोंगे तब तक लिए धनवाद